Welcome back to my YouTube channel and आप लोगों का ई स्पोर्ट्स न्यूज़ चैनल में स्वागत है, जहां पे आप लोगों को ई स्पोर्ट्स की सारी अपडेट मिल जाएगी। तो यार चैनल को बस सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले हमारे को Twitter पे एक ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पे कोई ये चीज़ लिखता है कि ग्लोबल ई स्पोर्ट्स ने एक्वायर करा है तारिक को फॉर 21 मिलियन डॉलर, जिसका रिप्लाई करते हुए ऋषि भाई लिखते हैं did you mean Tariq has acquired G for 21 million dollar, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ना आप लोगों का इस पर क्या कहना है आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड इसके बाद हमारे को फियर्स उन टीओज के अगेंस्ट में देखने को मिले जो कि अपने जो पुराने प्राइस पूल है वो नहीं दे रहे हैं। इसके बाद भी वो नए टूर्नामेंट कंडक्ट कर रहे हैं, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद ओरेंगुटन की अच्छी परफॉर्मेंस के बाद काफ़ी सारे बेंटर उनके Twitter हैंडल पे हमें देखने को मिले, जहाँ पे उन्होंने डाला कि कौन सा चोकर अच्छा लग रहा है, वहाँ पे उन्होंने आर एन टी को भी मेंशन किया। एंड इसके बाद नेक्स्ट उसमें उन्होंने एक ही ओपी लगा के लिखा toughest lobby no easiest lobby, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद आर एन टी को दोबारा से ट्रोल करते हुए दिखाई दिए, तो ये वाली वीडियो आप लोग देख लो।
मुझे लगा था कि उस खिलाड़ी को वो फिनिश कर सकते थे और एक बार के लिए वो खिलाड़ी आगे गया भी था, पर उन्होंने वो फिनिश कंफर्म नहीं किया। पर टीम रेवेनेंट वर्सेस ओजी के बीच में वो फाइट और टीम रेवेनेंट उनका एलिमिनेशन हुआ इस मुकाबले से, यानी कि वो प्लेसमेंट पॉइंट मुझे लगा।
इसके बाद उन्होंने टीम सोल को भी वाइप किया एंड वहाँ पे भी उन्होंने एक ट्वीट डाला।
Uno, dos, tres.
And ये था एक हेल्दी बैंटर जो कि हमारे को और के बीच में आज Twitter पे देखने को मिला। एंड इसके बाद मैं आप लोगों को एक वार्निंग दे दूं कि यार आप लोग भी वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आज की वीडियो के बाद आप लोग हंड्रेड परसेंट गिव अवे जीतने वाले हैं, वो भी कैश प्राइस में। तो यार वीडियो को पूरा देखना। एंड इसके बाद बात करें हम कमलजीत पाजी से रिलेटेड, तो जो पाजी है उनके अगेंस्ट में हमारे को एक ट्वीट देखने को मिला, जहाँ पे काफ़ी लोग ये चीज़ बोल रहे थे कि जो Godlike के फ्रेंड्स हैं वो करंटली स्प्रेड कर रही हैं एक प्रोपागेंडा जो कि अगेंस्ट है सोल के। एंड वहाँ पे वो टैग कर रहे हैं आईकू इंडिया के हेड को। एंड इस चीज़ से रिलेटेड कमलजीत पाजी कुछ नहीं बोल रहे हैं, तो वहाँ पे वो इसका रिप्लाई करते हुए लिखते हैं I disown such fans spreading such propaganda, at least I have my entity and you just go and see my tweets and replies I have done for S A twelve members, you stupid kid, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। जो भी लोग मेरे को सपोर्ट करते हैं, मैंने बोला था आप लोग हंड्रेड परसेंट कैश गिव अवे जीतने वाले हैं, तो उसका प्रोसेस मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो कि सिर्फ दो मिनट का है। एंड आप लोगों को जाना है मेरे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, वहाँ पे आप लोगों को एक यूट्यूब वीडियो का लिंक मिलेगा, जिसके अंदर मैंने आप लोगों को बता रखा है कि आप लोगों को गिव अवे के अंदर कैसे पार्टिसिपेट करना है। एंड पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने आप लोगों को बताया है, जो कि सिर्फ एक मिनट का काम है। एंड आप लोगों को वो प्रोसेस कंप्लीट करके कमेंट करना है उसी वीडियो के नीचे, एंड आप लोगों का गिव अवे में पार्टिसिपेशन हो जाएगा। एंड कल संडे एंड कल जो विनर है वो मैं चूज करने वाला हूँ। मैं आप लोगों को अगर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से बोलता हूँ आप लोग जीतने वाले हैं तो आप लोग जीतने वाले हैं। एंड इसके बाद जो रह जाएगा यार वो लोग रिग्रेट मत करना। एंड इसके बाद बात करते हैं अपनी नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में, तो हम बात करते हैं ब्लाइंड ई स्पोर्ट्स के बारे में। तो आप लोगों को भी पता ही है उनके प्लेयर के ऊपर हमारे को एक एलिगेशन लगती हुई दिखाई दी है कि वो हैक वगैरह यूज़ कर रहे थे। तो इस चीज़ से रिलेटेड हमारे को जो ब्लाइंड के जे जे वाई टी है वो अपने यूट्यूब पर लाइव जाते हुए दिखाई दिए थे। तो बेसिकली हमारे को वो जो स्ट्रीम है वो मलयालम में देखने को मिली। तो इस चीज़ से रिलेटेड मैंने उनसे बात करी कि उन्होंने स्ट्रीम जो है वो मलयालम में करी थी। तो वहाँ पे उन्होंने बोला कि जो भी उसकी समरी है वो मैं आपको कन्वर्ट करके देता हूँ इंग्लिश में। एंड उसके बाद उन्होंने डीएम में सारी चीज़ों से रिलेटेड बात करी जो उन्होंने स्ट्रीम पे बोली थी, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो वहाँ पे उन्होंने बोला कि यार काफ़ी लोग ऐसा बोल रहे हैं कि जो नोवा है वो हैक्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तो हम वेट करते हैं कि जो ऑफिशियल है वो ये चीज़ डिसाइड करें। एंड एक बार उनको प्रॉपर एविडेंस मिल गए तो वो उनके अगेंस्ट में जो एक्शन है वो लेने वाले हैं। वहाँ पे उन्होंने बोला कि उन्होंने लास्ट परफॉर्मेंस देखी थी बी की। एंड वो खेले थे टेसरेक्ट ई स्पोर्ट्स के एडमिन के साथ। एंड वहाँ पे वो काफ़ी अच्छा भी खेले थे सेमीज तक। एंड उनको कोई भी प्लेयर से पर्सनली कोई दिक्कत नहीं है एंड वो उनको पर्सनली भी नहीं जानते हैं, लेकिन वो बिलीव करेंगे सिर्फ ऑफिशियल्स में एंड एडमिन्स में। एंड उन्होंने बीजेएस अच्छा खेला इसलिए उन्होंने टीम में लिया उनको। एंड बीएमपीएस के बाद यार अभी टेम्प्रेरी टीम है Blind की। एंड अगर उनके ऊपर कोई एलिगेशन लग रही है एंड ऑफिशियल इस चीज़ को मानते हैं कि वो हैक वगैरह यूज़ कर रहे थे, तो वो ऑफिशियल्स की रिस्पेक्ट करने वाले हैं, एक्शन लेने वाले हैं उस प्लेयर के अगेंस्ट में। एंड उन्होंने बोला कि यार तब तक के लिए वो कुछ भी नहीं बोलेंगे। एंड क्राफ्टन जो है उन्होंने किसी को अपॉइंट नहीं करा है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। And before using organisation name लोगों को ये चीज़ यार समझनी चाहिए एंड करेक्ट पर्सन से बात करनी चाहिए। एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद हमारे को एक क्लिप देखने को मिली जहाँ पे हमारे को कुछ एलिगेशंस लगती हुई दिखाई दी कुछ टीम पे कि वो हैक्स वगैरह यूज़ करते हैं। तो इन चीज़ों से रिलेटेड हमारे को Saumraj भी बात करते हुए दिखाई दी, उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
कुछ गन फाइट है क्या?
कौन फाइट लेगा हमसे?
फ़िलहाल तो कोई नहीं दिख रहा।
वो क्या था, क्या नाम था टीम में? तो टीम का नाम ही भूल गया।
ले लेते हैं भाई।
इग्नाइट।
हाँ टीम इग्नाइट लेगी गन फाइट।
अरोड़ा।
भाई ये साढ़े बहुत हरामी है, एक दिन हैक करते हैं एक दिन हटा देते हैं।
पाँच पर पर जो उसने जीटी को मारा, बाप रे गाइस क्या बोल रहा है ये? ग्लिच का प्लेयर मैं नहीं जानता
ये क्या
क्या हैक करते हैं?
इसे।
एलिगेशन लगा रहा है क्या तू?
गाइस ये ग्लिच वाले क्या कह रहे हैं?
मज़ाक से हट के।
गाइस ये ग्लिच वाले क्या बोल
मजाक से हटके
एक्स्ट्रा इवेंट है मेरे यहाँ पे।
रहे हैं?
हैक करते हैं।
क्या?
तो सीरियस हैक करेंगे। अबे गाड़ी आगे चल, चलना गाड़ी दिला मुझे।
ज़ीरो रिकॉइल नहीं पता तुम्हें? वही तो है सुअर के बच्चे।
एक्स्ट्रा इवेंट है मेरे यहाँ पे दिलाता हूँ मैं फिर।
भाई क्या सीन है मुझे ये बता क्योंकि मुझे भी शक है थोड़ा।
तो पता है क्या भाई कुछ?
ज़ीरो रिकॉइल ही तो है भाई।
वो जीरो रिकॉइल है।
तो और क्या है एहसान क्या है वो?
गाइस लीक्स
क्या नाम है उसका?
डैम ब्रो
लीक्स मिल रहे हैं लीक्स।
अभी सोचूं मुझे मारा कैसे।
लाइनअप अनाउंसमेंट दे दी फिर।
देख रहे हो गाइस पोचिंकी किंग्स इसलिए मर गए। पोचिंकी किंग सोम।
एंड इसके बाद काफ़ी लोग ये चीज़ पूछ रहे थे Sid से कि जो हंटर्स है उनको सोल में कब लेने वाले हो, या फिर जो निंजा है उन्होंने जब से ज्वाइन करा है क्या एडिशन हुई है टीम सोल में, तो उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
हंटर को कब लोगे? अरे आईपीएल की टीम थोड़ी बना रहे भाई, बीजीएमआई में चार ही लोग खेलते हैं। Sid भाई अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताओ, निंजा के एडिशन के बाद सोल में क्या अपग्रेड हुआ? सोल में क्या अपग्रेड हुआ? गन पावर इंप्रूव हुआ I think. Role wise I think सब लोग अपने रोल्स में बैठ गए हैं। I think role wise improvement I soul में मेरे हिसाब से। रोल वाइज इंप्रूवमेंट आ गई according to me. Gun power improve हुआ मैं बोल नहीं सकता एक्चुअली गन पावर, क्योंकि यार जोकर भी है अपना लौंडा एंच मारता है, हा? मैं ये नहीं बोलूँगा गन पावर इंप्रूव हुआ, I think in terms of roles everybody got their own roles and I think when Joker went to TX, I think even he got the role that he was supposed to play. एक और किला है, हाँ देखा मैंने। I think even he got the role that he was supposed to play और the role that we wanted Ninja उस रोल में बैठ गया। तो I think both rosters, I think TX was already stable, but I think both rosters became super stable in my opinion. I feel gun power I don't think कुछ इंप्रूव हुआ या ऐसा कुछ हुआ, क्योंकि भाई अब फूकी भी मारता है ब्रो। अरे
एंड इसके बाद हम बात करते हैं काशवी एंड अमन से रिलेटेड। तो बेसिकली होता क्या है कि जो अमन है जो वहाँ पे एक हाईलाइट को अपलोड करते हैं अपने चैनल पे, एंड वहाँ पे वो जो थंबनेल लगाते हैं उसमें वो बेसिकली इस चीज़ से रिलेटेड बात कर रहे होते हैं कि जो काशवी है उनके एडिटर की क्या सैलरी है। एंड इसके बाद जो थंबनेल है वो काफ़ी लोगों को ऑफेंसिव लग जाता है एंड इस चीज़ से रिलेटेड काफ़ी लोग जो है वो काशवी से भी बोलते हैं। तो उन्होंने कल वाली स्ट्रीम पर सबसे पहले इस चीज़ का रिप्लाई किया था, तो वो आप लोग पहले देख लो।
Aman matter is nothing. कुछ लोग ऑफेंड हो गए। ये अमन ने आ, कुछ थंबनेल डाला था जो कि लोगों को अच्छा नहीं लगा। एंड मतलब ठीक है, अच्छा नहीं लगा आप लोग को, आप लोग मेरी केयर करते हो, अच्छी बात है। I know कि अच्छा ही सोच रहे हो आप लोग, नाइन्टी परसेंट लोग। कुछ लोग तो फालतू में भाई क्या गंदे गंदे मैसेजेस लिखते हो यार मुझे, भाई मत लिखो ये सब, पागल हो गए हो क्या। और कुछ लोग तो मेरी मॉम मॉम को टैग करके, एनीवे वो सब छोड़ो। अम, तो uh, कुछ थंबनेल अच्छा नहीं लगा लोगों को, रॉन्ग मीनिंग निकाला उसमें से, ठीक है। तो मैंने बोल दिया अमन को हटाने, एंड शायद उसने हटा भी दिया। उसके बाद उसने देखा नहीं था, एडिटर हैंडल करता उसका वो वाला चैनल, तो उसने हटा दिया उसके बाद, uh, मेरे बोलने के कुछ देर बाद, लाइक फ्यू आवर्स बाद। तो ठीक है।
एंड इसके बाद जो अमन है वो भी अपने ब्रॉडकास्ट पे कुछ मैसेज डालते हैं जहाँ पे वो लिखते हैं कि वो एक वीक का ब्रेक लेने वाले हैं स्ट्रीमिंग से, एंड जो सोचना है वो सोच लो, फ़र्क भी नहीं पड़ता कमेंट से, जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो काशवी है वो हमारे को आज स्ट्रीम पे आती हुई दिखाई देती है जहाँ पे वो सारी चीज़ों को क्लियर करती हैं। एंड बेसिकली काफ़ी लोगों को इसका कॉन्टेक्स्ट जो है वो समझ नहीं आया था, तो वो सब चीज़ें वो बताती हैं। एंड इसके ऊपर गोल्डी भाई एंड थक भाई का भी रिएक्शन बताती है, तो उन्होंने एक्जैक्टली क्या बोला वो भी आप लोग देख सकते हैं।
तो कल आ, रात को स्ट्रीम के बाद मेरी अमन से बात हुई एंड उन्होंने मुझे बोला कि उनको काफ़ी ज़्यादा हेटफुल मैसेजेस आए, काफ़ी स्टोरी मेंशन्स आए, उस वजह से उनको बुरा लगा। आ, उन्होंने बोला कि वो मतलब स्ट्रीम से भी ब्रेक लेंगे। वो सुन के मुझे बहुत बुरा लगा। कुछ लोगों ने उनको गंदे मैसेजेस एंड स्टोरी मेंशंस भेजे। I don't know क्यों भेजे वो। फिर मुझे बताया कुछ लोगों ने कि एक्स पे बात हो रही थी, किसी ने बोला कि उनका थंबनेल अच्छा नहीं था और आ, मेरे तरफ गंदा लग रहा था। आ, मैंने उनको जैसे ही बोला हटाने, उन्होंने मुझे बोला कि आ, उन्होंने नहीं डाला था वो थंबनेल, एडिटर ने डाला था जो उनका वो चैनल मैनेज करते हैं। एनीवे वो थंबनेल कुछ लोगों को बुरा लगा। Thank you for looking out for me that way. लेकिन वो थंबनेल थग एंड गोल्डी भाई ने भी देखा and they didn't feel like वो कुछ गलत था। अमन S A T L से है, मेरे भाई जैसा है एंड उसको इतना बुरा लगा एंड मैं कभी नहीं चाहूँगी कि मेरे वजह से कुछ हो एंड उसको इतना बुरा लगे, जबकि मैंने किसी को बोला नहीं कि मुझे उसके आ, कुछ कुछ भी प्रॉब्लम है उसके साथ। तो प्लीज़ बुरे मैसेजेस मत भेजो उसको एंड बुरे मेंशंस, एंड जिन्होंने भी किया है जाके सॉरी बोल दो, से सॉरी टू अमन, मेरे भाई जैसा है, he is like my young brother and S A T L family में है हम सब। तो प्लीज़ तो please be careful about that guys. And Aman ने मुझे सारे स्क्रीनशॉट भेजे, uh, पाँच या छः स्क्रीनशॉट भेजे जिन्होंने उनको मेंशन किया था। तो मैंने जाके देखा उन सब के प्रोफाइल्स एंड वो लोग मेरे फैंस या मेरे सपोर्टर्स तो नहीं है, क्योंकि मेरी उनके साथ एक भी डीएम नहीं है। तो वो लोग एक्स से आए हैं, I don't know वो क्या करना चाहते हैं, बट मैं आप लोग को सब दिखा सकती हूँ। वो लोग मेरे सपोर्टर्स तो बिल्कुल है ही नहीं, वो लोग ओवरऑल हेटर्स होंगे। तो दैट्स व्हाट हैपेंड. ये सब अब भी होता है क्या यार, कुछ लोग होते ही है ऐसे। तो वेरी सॉरी टू अमन कि मेरे वजह से उनको ये सब झेलना पड़ा। And context is that Aman uploaded a highlight जिसका थंबनेल कुछ लोगों को ऑफेंसिव लगा, क्योंकि उस पर उस थंबनेल पे लिखा हुआ था आ, काश एडिटर सैलरी रिवील्ड एंड ऊपर टेक्स्ट बबल था जो कि कह रहा था टू थाउजेंड रुपीज़ एंड मेरे तरफ एरो था two thousand rupees per video and उस एंड मेरे ऊपर एक एरो था। तो लोगों को लगा कि वो बुरा मतलब निकाल रहे हैं लोग। एंड अगर आपने एक केयरिंग सेंस से सोचा ये तो बिल्कुल गलत नहीं है मेरे तरफ कि अगर आप मेरे बारे में सोचते हो कि ये गंदा दिख रहा है, आपकी सोच बुरी नहीं है, लेकिन the way it was put out ऐसा ग्रुप बना के उसको अब्यूज़ करके ये तरीका नहीं होता है। अगर आपको कुछ फील हो रहा है तो आप नॉर्मली भी कह सकते थे, मुझे कह सकते थे, मैं अमन को डायरेक्टली बोल देती फ़ोन मैसेज करके, मतलब कि हटा दो थंबनेल, या एनी वे गोल्डी भाई and Thug saw that thumbnail and उनको नहीं लगा कि उसमें कुछ बुरा था। So that's another thing. But anyway abusing someone and किसी को बुरे मैसेजेस भेजना, there is no, that's no way. And मैं ऐसे चीज़ों को कभी कंडोन या प्रमोट नहीं करूँगी। ऊपर से वो मेरे भाई जैसा है एंड वो S8ul से है, जो कि हम सब सेम फैमिली से है, सो उसको तो नहीं मिलना चाहिए था वो लेवल का हेट। आई होप मैंने बहुत क्लियरली ये समझा दिया है, बिकॉज़ येस्टरडे मैं क्लियरली नहीं समझा पाई ये, बिकॉज़ मुझे ज़्यादा बात नहीं करनी थी इसके बारे में। बट फिर जब रात में मुझे रियलाइज़ हुआ कि उसको कितना बुरा लगा एंड उसने स्ट्रीमिंग से ब्रेक ले ली because of this, so that made me feel very guilty, so that's why हाँ this is my apology. And you guys जिन्होंने भी किया है या इन एनी वे अमन को प्लीज़ थोड़े प्यार वाले मैसेजेस भेज दो, थोड़े uh, अच्छे मैसेजेस भेज दो ताकि का मूड सही हो जाए। uh,
तो बस गाइस यार अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी एंड आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को अपनी नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना।